नमस्कार दोस्तों, Job Alert चैनल पर आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो तो कृपया करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए ताकि आपको सबसे पहले इंफॉर्मेशन मिल सके। अगर आप इस चैनल पर पहले से जुड़े हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि आपके एक शेयर से हो सकता है किसी को बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, जो कि आपके लिए बहुत बड़ी इन्फॉर्मेशन, बड़ी अपडेट लेके आए हैं। Ganga Institute of Technology and Management की तरफ से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी निकली हुई है। कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, कौन-कौन एलिजिबल है, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करेंगे। कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे, क्योंकि वीडियो स्किप करते इंफॉर्मेशन मिस हो सकती है। जो कि मैं आपको बता चुका हूँ, जी, GITAM यानी कि Ganga Institute of Technology and Management Jhajjar की तरफ से हरियाणा की पोस्टें निकली हुई हैं। ठीक है जी, कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है पूरी डिटेल जानेंगे। उससे पहले मैं हम्बली रिक्वेस्ट करूंगा कोई भी कैंडिडेट वीडियो स्किप ना करे, क्योंकि 10वीं बेस से लेकर पीएचडी तक की पोस्टें हैं जी, अलग-अलग देख सकते हो। 10वीं बेस से लेकर पीएचडी तक की पोस्टें हैं इसमें, जो कि मैंने आपसे वादा किया है अनपढ़ से लेकर पीएचडी तक की पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन जॉब की दिया करूंगा। ठीक है, अब आपके लिए बात कर लेते हैं जो कि फॉर्म 18 फरवरी से स्टार्ट और फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं। कब से? 18 फरवरी से फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट हो चुके हैं। आज देख सकते हो आज 19 फरवरी है। जैसे ही कोई भी अपडेट आती है आपको सबसे पहले इस चैनल पर प्रोवाइड करवा दी जाती है। 18 फरवरी से शुरू है जी, 10 मार्च इसकी लास्ट डेट है। 10 मार्च शाम के 4 बजे तक आप अप्लाई कर सकते हो। कोई भी वो आपकी फीस नहीं है, सारे का सारा फॉर्म भी ऑफलाइन मोड में है। एज 1 जनवरी 2022 तक आपकी 1 जनवरी तक होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए वो अलग-अलग, अ, पोस्ट के अकॉर्डिंगली अलग-अलग इंफॉर्मेशन है, सभी की अलग-अलग, अ, एज लिमिट है, वो आपको साथ के साथ चेकअप बताते जाएंगे। ठीक है, मेन बात करते हैं सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस में आपका रिटन टेस्ट होगा, प्लस में ड्राइविंग टेस्ट जिस जिस पोस्ट का होगा। ठीक है, रिटन टेस्ट होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी, आपकी मेडिकल होगा। सबसे बड़ी बात इसमें पोस्टों की बात कर लेते हैं तो 178 पोस्टें हैं, 178 पोस्टें। पहले आप बात करते हैं टीचिंग की, फिर बात करेंगे नॉन टीचिंग की। टीचिंग की पोस्टों में professor, associate professor, assistant professor, ये 3 पोस्टें हैं जी। ठीक है, इसमें बात कर लेते हैं तो अस-, प्रोफेसर की 18 पोस्टें हैं, जिसमें पीएचडी मांगी हुई है और 13 साल का आपका एक्सपीरियंस मांगा है। मैक्सिमम एज आपकी 50 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा 50 साल चल सकती है। एसोसिएट प्रोफेसर की बात कर लेते हैं तो 21 साल में पोस्टें हैं, 21 टोटल में, टोटल पोस्टें 21 हैं। पीएचडी मांगी हुई है और 8 साल का आपका एक्सपीरियंस एसोसिएट प्रोफेसर का मांगा हुआ है। इसमें भी 50 साल मैक्सिमम एज मांगी है।
असिस्टेंट प्रोफेसर की पचासी पोस्टें, एट्टी फाइव पोस्टें, इसमें पीएचडी मांगी है और एक साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। अगर आप प्रोफेसर रहोगे तो तेरह साल का एक्सपीरियंस, एसोसिएट रहोगे तो आठ साल का। अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के असिस्टेंट प्रोफेसर रहोगे, यानी कि ये डाउन की पोस्ट है, ये उससे अपर है, ये सबसे अपर है। पीएचडी के लिए पीएचडी और तेरह साल का एक्सपीरियंस है तो आप प्रोफेसर की पोस्ट पर सीधे अपॉइंट किए जाओगे, ठीक है। असिस्टेंट प्रोफेसर की 85 पोस्टें टोटल में है। अब आप बात कर लेते हैं नॉन टीचिंग की। सबसे ज़्यादा पोस्टें इसी में हैं, ठीक है। रजिस्ट्रार की एक पोस्ट है जिसकी अवेलेबल सून डिटेल जल्द आ जाएगी, ठीक है। बाकी चालीस साल मैक्सिमम एज है। लाइब्रेरियन की एक पोस्ट है जी, ठीक है। इसमें लाइब लाइब्रेरियन साइंस में डिग्री मांगी है, सात साल का एक्सपीरियंस मांगा है, मैक्सिमम एज चालीस साल। एडमिन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की एक पोस्ट है, इसकी आप ऑफिशियली नोटिफिकेशन में डिटेल्स चेक कर लेंगे। Office office assistant cum accountant की तीन पोस्टें, बीकॉम पास मांगी हुई है, तीस साल की मैक्सिमम एज। और टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्टें छः हैं जी, इसमें भी डिटेल्स आ जाएंगी, नोटिफिकेशन में देखेंगे। क्लर्क कम टाइपिस्ट, इसकी पांच पोस्टें हैं, ग्रेजुएशन के साथ बेसिक टाइपिंग मांगी हुई है और इसमें पच्चीस साल मैक्सिमम एज पच्चीस साल मांगी हुई है। उससे बाद बात कर लेते हैं लैब अटेंडेंट की, बारह पोस्टें हैं, डिप्लोमा मांगा हुआ है लैब अटेंडेंट में, नहीं तो आईटीआई लैब अटेंडेंट में होना चाहिए और दो साल का कम से कम एक्सपीरियंस होना कंपलसरी है, इसमें भी पच्चीस साल एज मांगी है। कम कंप्यूटर ऑपरेटर की तीन पोस्ट हैं, इसकी डिटेल नोटिफिकेशन में देखेंगे। डाटा एंट्री ऑपरेटर की भी तीन पोस्ट हैं, इसकी भी नोटिफिकेशन में देखेंगे। लाइब्रेरी अटेंडेंट की तीन पोस्ट हैं जी, बारहवीं पास मांगी हुई है, पच्चीस साल एज। पीएन चपड़ासी की आठ पोस्टें हैं, इसमें दसवीं पास मांगी हुई है और पच्चीस पोस्टें, पच्चीस साल मैक्सिमम एज। सफाई कर्मचारी की आठ पोस्टें हैं, इलिटरेट यानी कि अनपढ़ की पोस्टें हैं, पच्चीस पोस्टें अनपढ़ों के लिए भी, यानी कि जो मैंने आपसे वादा किया है अनपढ़ से लेकर पीएचडी तक की पोस्टें हैं इसमें, यानी कि टीचिंग नॉन टीचिंग की सभी की पोस्टें हैं, ठीक है, ये जरूर ध्यान दीजिएगा, ठीक है जी। और अब आप चलते हैं, पहले समझ लेते हैं फॉर्म आपने कैसे सबमिट करना है, जो कि फीस की इसमें कोई भी फीस नहीं है। आपने फॉर्म कहाँ पर सेंड करना है, फॉर्म आपने फिलअप किया, फिलअप करने के बाद आपको फॉर्म का आपको फॉर्मेट भी बता देंगे। एनवलप के ऊपर में आपने लिखना है application for the post of, किस पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे, नॉन टीचिंग टीचिंग के लिए कौन सी पोस्ट है, जैसे professor, associate professor, assistant professor, PN चपरासी, सफाई कर्मचारी, क्लर्क कम टाइपिस्ट, टाइपिस्ट किसकी पोस्ट के लिए अप्लाई करोगे वो पोस्ट का नेम लिखना है यहाँ पर आपने ब्लैंक में, और इन Ganga Nag, Ganga Institute of Technology and Management में, इस पर आपने एनवलप के ऊपर में ये लिखना है।
उसके बाद मेन बात कर लेते हैं, send duly filled application form the address of chairman Ganga Institute of Technology Management, Kablana, Bahadurgarh, Jhajjar road, Jhajjar, Haryana में, ठीक है। Send the copy complete application form, document copy और डीडी, ठीक है, copy of DD and dean college development council MDU Rohtak Haryana. यानी कि एक कॉपी आपने झज्जर भेजनी है, एक कॉपी आपने एमडीयू में, ठीक है, एमडीयू यूनिवर्सिटी में आपने भी भेजनी है, ठीक है जी। अब आप बात कर लेते हैं कौन सा फॉर्म है, कहाँ से आप अप्लाई करोगे। ये Maharaja Ganga Ganga Institute of Technology and Management की ऑफिशियली साइट है। अगर आपने ये पूछना हो भी ये फॉर्म आपने कैसे कैसे सेंड करना है, ज़्यादा डिटेल्ड में आपने पूछना हो तो आपको ये बता देते हैं, यहाँ पर ये नंबर हैं, इन नंबर्स पर भी कंसर्न कर सकते हो या कॉन्टैक्ट अस पर जाकर यहाँ से भी आप नंबर ले सकते हो, पिक कर सकते हो। मेन बात कर लेते हैं एडवर्टाइज की ऑफिशियली नोटिफिकेशन की। ये अखबार की कटिंग में ऑफिशियली नोटिफिकेशन आया है, जिसमें इन्होंने रजिस्ट्रार की पोस्ट एक, लाइब्रेरी की एक, एडमिन ऑफिसर की एक, ऑफिस कम अकाउंटेंट की तीन, टेक्निकल असिस्टेंट की छः, पीएन की आठ, कंप्यूटर की तीन, क्लर्क कम टाइपिस्ट की पाँच, डाटा एंट्री ऑपरेटर की तीन, लाइब्रेरी अटेंडेंट की तीन, लैब अटेंडेंट की बारह, सफाई कर्मचारी की आठ पोस्टें आपको बताई हैं नॉन टीचिंग में। और टीचिंग में किस किस में है ये आप अपने हिसाब से देख सकते हो, प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर की किस किस में कितनी कितनी पोस्टें मांगी हुई है, ठीक है जी। आपका फॉर्म सारे का सारा आपने इन्होंने कहा भी सेंड करना है एमडीयू की मेन साइट पर भी, और जो कि आपके GITAM में भी गंगानगर गंगा इंस्टीट्यूट पर भी आपने सेंड करना है, यानी कि एमडीयू में पहले सेंड करना है, है या फिर आप पोस्ट को रजिस्टर्ड पोस्ट कीजिएगा, यहाँ पर ये मेंशन है क्योंकि कई कैंडिडेट का डाउट रह जाता है कैसे करें। यहाँ पर आपको मेंशनड है, या तो रजिस्टर्ड पोस्ट कीजिए या ईमेल कीजिए या बाय हैंड भी आप सबमिट करवा सकते हो। अगर आप हरियाणा से ही हो तो मैं यही रिकमेंड करूंगा भी आप वाया हैंड ही जाकर सबमिट करवाए करवा दीजिएगा, ठीक है जी, बेटर रहेगा, ठीक है। इसमें कई पोस्टों की ऑफिशियली नोटिफिकेशन में डिटेल्स इन्होंने कुछ भी नहीं दी है। अगर आपको डिटेल्स भी चाहिए हो तो आप ऑफिशियली नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हो। कौन सा नंबर है जी, ये देख सकते हो, ये नंबर मिल गया आपको, ठीक है।
या फिर आप इस वेबसाइट पर भी कंसर्न कर सकते हो या इस मेल आईडी पर भी आप अपनी क्वेरी राइज कर सकते हो भी इस पोस्ट के रिगार्डिंग क्या नोटिफिकेशन है, क्योंकि इन्होंने कोई नोटिफिकेशन में डिटेल जारी नहीं की। जिन जिन पोस्टों की डिटेल जारी नहीं की है और इस नंबर पर आप कंसर्न कर सकते हो Ganga institute technology and management की तरफ से, ठीक है जी। और उसके बाद बात कर लें, ये रेगुलर बेसिस पर है, यानी कि रेगुलर बेस डेली बेस पर है, परमानेंट नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर आपने किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो वो पोस्ट का नेम लिखना है। तो with the reference of advertise the Sahara dated तीस आठ, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हो, किस डिपार्टमेंट में अप्लाई कर रहे हो, वो डिपार्टमेंट की डिटेल, डिटेल डिपार्टमेंट कहाँ से मिलेगा आपको, यहाँ से डिपार्टमेंट आपको देखने को मिल जाएगा कौन से डिपार्टमेंट में, क्योंकि नॉन टीचिंग वाले वो तो पोस्ट का नेम लिखेंगे, टीचिंग वाले डिपार्टमेंट लिखेंगे, <clears throat> ठीक है। उसके बाद मेन बात कर लेते हैं, तो आपने आगे फॉर्म कैसे फिलअप करना है। यहाँ पर अपना नेम बड़े बड़े अक्षरों में कैपिटल्स में, father name, date of birth, address, यहाँ पर मोबाइल नंबर है, यहाँ पर मेल आईडी, यहाँ पर आपकी दसवीं, बारहवीं, diploma, graduation, post graduation, M Phil, P H D, NET, यानी कि कोई और भी क्वालिफिकेशन है तो सारी की सारी क्वालिफिकेशंस यहाँ पर मेंशन आउट करनी है। और सबसे बड़ी बात, एक्सपीरियंस आपके प्रेफरेंस करेगा, क्योंकि प्राइवेट है तो आपको पता है रेगुलर बेसिस पर एक्सपीरियंस वाले को अगले ज़्यादा प्रेफरेंस करेंगे, क्योंकि रेगुलर बेसिस पर है, पक्की नहीं है, परमानेंट नहीं है, ठीक है। यहाँ पर कितने टाइम का, मंथ का, ईयर का, डेज का आपका एक्सपीरियंस है। अगर कोई आप रिसर्च पब्लिकेशन कोई डिटेल्स देना चाहते हो तो वो भी <clears throat> ज़रूर दीजिएगा। और आ, सारे के सारे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स जैसे कि आपका टेंथ, ट्वेल्थ, कोई भी क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, सब कुछ आपने साथ में अटैच करना है और यहाँ पर अपने सिग्नेचर कर देने हैं। ये दो पेजेस का आपका <clears throat> form रहने वाला है, ठीक है जी। और यहाँ पर आपने नेम, प्लेस कहाँ से भर रहे हो और यहाँ पर डेट किस डेट को भर रहे हो और इस एड्रेस पर आपने सेंड करना है, ठीक है जी। एक कॉपी आपने इंस्टीट्यूट Ganga Institute पर करनी है और एक महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी में करनी है रोहतक में। ये दो पोस्टें आपने सेंड करनी है सभी के साथ। इस फॉर्म के साथ आपने <clears throat> दसवीं, बारहवीं कोई भी क्वालिफिकेशन, मतलब दसवीं है, बारहवीं, बारहवीं नहीं तो डिप्लोमा है, ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, या आप अनपढ़ हो तो अनपढ़ का भी यहाँ पर मेंशन कर सकते हो, इलिटरेट। अदर में आ गया इलिटरेट, जैसे मान लीजिए सफाई वाला अप्लाई करेगा तो इलिटरेट ही भरेगा ना, उसके बाद तो दसवीं नहीं है। अगर दसवीं बेस पर भी आप अप्लाई करोगे सफाई वाले के लिए तो यहाँ पर आपने दसवीं मेंशन कर देनी है, ठीक है। यानी कि ये फॉर्म फिलअप करके दसवीं, बारहवीं, diploma, graduation, post graduation, M M Phil, P H D, आपका कास्ट सर्टिफिकेट, हरियाणा रेजिडेंस, आपका पूरा प्रूफ, आधार कार्ड, कुछ भी एक आईडी प्रूफ जरूर दे दीजिएगा, पैन कार्ड या आधार कार्ड कुछ भी, ठीक है। और सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स पर आपने खुद के सेल्फ अटेस्टेड साइन करने हैं, ठीक है। सेल्फ अटेस्टेड साइन करके रजिस्टर्ड पोस्ट आपने करनी है, रजिस्टर्ड पोस्ट, ठीक है, वाया पोस्ट, या फिर आप वाया हैंड भी जमा करवा सकते हो। एक तो एमडीयू में भेजना है, एक गंगा इंस्टीट्यूट में आपने कॉपी भेजनी है, ठीक है जी। ये जरूर ध्यान दीजिएगा, दोनों में एक एक कॉपी आपने सेंड करनी है। ये आपको एड्रेस, सारे के सारे एड्रेस आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दोनों के दोनों एड्रेस मैंने सेंड कर दे, गिवन दे दिए हैं, वहाँ से आप इस एड्रेस को पिकअप कर सकते हो, ठीक है। और बाकी मैं इंफॉर्मेशन आपको बता ही चुका हूँ भी, आपने अगर ज़्यादा क्वेरी हो, ज़्यादा समझ कोई चीज़ ना आए, कोई डाउट हो तो इस नंबर पर आप कंसर्न कर सकते हो, जो कि आपको Ganga institute technology and management की ऑफिशियली नंबर है। इस नंबर पर आप कांटेक्ट करके कंफर्म कर सकते हो, क्योंकि इन्होंने अखबार में एडवर्टाइज दी है, वैसे कोई एडवर्टाइज नहीं है, क्योंकि ऑफलाइन मोड में फॉर्म है, ऑफलाइन में एडवर्टाइज कम होती है, ठीक है जी। आप इस पर कंसर्न भी कर सकते हो। I hope so भी ये इंफॉर्मेशन आपको सारी की सारी पता लग गई है। ज़्यादा ज़्यादा जानकारी के लिए आप इन नंबर्स पर चेयरमैन से भी कांटेक्ट कर सकते हो। ये जरूर ध्यान दीजिए, 10 मार्च तक आप फॉर्म सेंड पहुंच जाना चाहिए। 10 मार्च के बाद आपका फॉर्म एक्सेप्टेबल नहीं रहेगा, ठीक है। फॉर्म का लिंक, एप्लीकेशन का लिंक और आपको ऑफिशियली नोटिफिकेशन का लिंक, ऑफिशियली डिटेल्स का लिंक, सारे लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दिए हैं। अगर इसी तरह की आप और भी बिग अपडेट्स चाहते हो तो हमारे चैनल पर नए हो तो कृपा करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। सब्सक्राइब सब्सक्राइब ही नहीं करना, सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर ऑन कर लीजिए, ताकि इस तरह की सारी अपडेट्स आपको मिल सके, ठीक है जी। और इस चैनल पर अगर आप पहले से जुड़े हुए हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर जरूर कीजिए, शेयर करके हमारा सहयोग जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो, ऐसी हम कामना करते हैं। Thank you very much.